में आप सभी डियर स्टूडेंट का स्वागत है। सो कैसी एट्थ की बच्चा पार्टी, आज हम लोग बात कर रहे हैं जो आपका पेपर हुआ है, लास्ट पेपर था सभी का, तो ये जो पेपर हुआ है आपका वो वार्षिक परीक्षा सत्र 2023 से 24 वार्षिक परीक्षा काय की थी आपकी, विषय क्या था, सामाजिक विज्ञान का। मैं आशा करती हूँ कि सभी बच्चों का पेपर बहुत से भी बहुत अच्छा गया होगा। चलिए मिला लेते हैं कि किसके कितने मार्क्स आएंगे, सभी बच्चे ध्यान से देखिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन दिया था कि धर्म निरपेक्षता से आस, धर्म निरपेक्षता मतलब कि किसी भी धर्म, धर्म को विशेष रूप नहीं देना और सभी धर्मों को मानना। देखिए यहाँ पर जरा देखिए आप लोग क्या है, राज्य द्वारा किसी एक धर्म को संरक्षण देना, लोक पर किसी धर्म पर विशेष को थोपना, थोपना नहीं मानना होता है। सी दिया है कि राज्य द्वारा किसी एक धर्म को पक्ष लिए बिना सभी धर्मों का सम्मान करना, धार्मिक भावना प्रधान और प्रथाओं को कम मानना। इसका राइट आंसर है क्या, इसका राइट आंसर है सी वाला, कौन सा, कि राज्य द्वारा किसी एक धर्म का पक्ष नहीं लिए बिना सभी धर्मों का सम्मान करना। ठीक है, हमारे यहाँ कौन सी यही प्रणाली तो है धर्मनिरपेक्षता की। सेकंड पूछा है आपसे कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 21 के अंतर्गत पानी को जीवन का अधिकार मानने का आशय क्या है, बताओ। पानी तक सार्वभौमिक पहुंच, गरीब व्यक्ति तक पानी की पहुंच, अमीर व्यक्ति तक पानी की पहुंच या फिर विशेष वर्ग तक पानी की पहुंच। तो यहाँ पर राइट आंसर है आपका कौन सा, ए वाला, पानी तक सार्वभौमिक पहुंच। थर्ड है जेम्स मिल द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या था, the history of American, the history of British India, the history of Bharat और ब्रिटिश इंडिया। तो राइट आंसर है बी वाला, कौन सा, बी। चलो, चलिए फोर्थ देख लीजिए, जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे हैं उनके लिए भी वीडियो बन चुकी है, अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक अटैच कर दी है। ठीक है, मतलब उनका अलग पेपर होता है, इसका अलग पेपर होता है हिंदी मीडियम वालों का, इसलिए मैंने दोनों का सॉल्विंग डाल दिया, दोनों देख लीजिए। कुछ समय के लिए बिना खेती छोड़ दी गई जमीन को कहा जाता है तुषार, परती भूमि, दोमट या फिर बंजर। तो राइट आंसर है परती भूमि, जो परत जम जाती है ना उसको बोलते हैं। फिफ्थ वाला है जनसाधारण को जन सुविधा मुहैया कराने का दायित्व होता है, जन सामान्य का, सरकार का, आपका उद्योगपति का या फिर पुलिस का। कोई भी चीज की चीजें या जनसाधारण को सारी सुविधा, सुख सुविधा हमें कौन देता है, नेता देते क्या? नेता नहीं, पूरी सरकार देती है हमें। तो राइट आंसर है आपका सी वाला। बहुत सिंपल क्वेश्चन पूछे थे उन लोगों ने अंदर से। यहाँ पर देखिए जरा सिक्स्थ वाला, भारतीय संविधान में 6 से 14 वर्ष की आयु के सभी बच्चों को खालिस्तान की गारंटी दी जाती है, निःशुल्क, निःशुल्क शिक्षा की। किसकी? निःशुल्क शिक्षा की। छह से चौदह वर्ष के लोगों को निःशुल्क शिक्षा की गारंटी दी जाती है भाई। मुंबई की उपनगरीय रेलवे एक अच्छी खालिस्तान परिवहन प्रणाली है, बताओ क्या है? मेट्रो परिवहन प्रणाली। और यहाँ पर आप और कंफर्म कर लीजिएगा, मैं आपको और कमेंट सेक्शन में राइट आंसर दे दूंगी। इसका थोड़ा सा, इसके क्वेश्चन के आंसर में थोड़ा सा कंफ्यूजन है इसलिए। यहाँ पर देखिए जरा, झूम खेती में बीज बो-, बीज बोने के तरीके को कहा जाता है बिखराव। क्या कहा जाता है? बिखराव। क्या जाता है? बिखराव। आपका क्वेश्चन नंबर नाइन है कि ब्रिटिश शासन काल में प्रथम गवर्नर जो थे वो कौन थे? तो भाई उनका नाम था क्या आपका? बारेन हिटिंग, हिरिंग। चलिए मैं लिख के बताती हूँ आपको, बारेन हिस्टिंग था यार, सॉरी हिस्टिंग, बारेन हिस्टिंग था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन पूछ लिया है कि मौलिक अधिकार को भारतीय संविधान की क्या कहा जाता है? अंतरात्मा। क्या कहा जाता है बेटा? अंतरात्मा। आई बात समझ में? चलिए आगे देख लेते हैं अपन लोग और क्या पूछा था आपसे। क्वेश्चन आंसर पूरे, लेकिन किसमें से आए हैं आपके स-, जो आपका पेपर, जो मैंने सैंपल पेपर दिए थे उन्हीं में से, ठीक है। घरेलू हिंसा से आप क्या समझते हैं? पानी से होने वाली बीमारी, संविधान के अनुच्छेद सत्रह में क्या प्रावधान है? मैंने बोला था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति आनी है। इसके अलावा ऑप्शन औपनिवेशक काल में जाति सामाजिक सुधार किस प्रकार हुए थे, समाज में क्या अंतर हुए, सतत पोषणीय विकास क्या है, सारे क्वेश्चन आपको उसी में से आए थे और बहुत अच्छा पेपर आया था। मैंने बोला था एक आंदोलन तो आ गई, भारत छोड़ो आंदोलन आ गया, ठीक है। सारे क्वेश्चन बहुत अच्छे थे, पूरा पेपर बहुत मस्त आया था। मैं आशा करूंगी कि सभी का पेपर ए वन गया होगा। अगर पेपर अच्छा गया हो तो वीडियो को लाइक कर दो जल्दी जल्दी, और अगर कोई भी समस्या हो कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को प्रेस कर लो, वीडियो मिलती रहनी चाहिए। और एक, एक सेशन आने वाला है डेली लाइव क्लास का, जिसमें आपको मैं इंग्लिश ग्रामर पढ़ाऊंगी। डेली एक वीडियो आएगी आपकी और एक टाइम लाइव रखा जाएगा, ठीक है। अगर आप वो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में जल्दी कमेंट करिए, जितने ज़्यादा कमेंट आएंगे उतने जल्दी लाइव सेशन शुरू हो जाएगा।